सुकेश चंद्रशेकर जो 200 करोड की ठगी के मामले में तिहार जेल में कैद है जैकलीन ने इस शक्स को भले ही अपनी जिंदगी से निकाल दिया हो लेकिन जैकलीन की जिंदगी में ये शक्स लंबे समय तक रहेगा और जैकलीन याद नहीं भी करेगी तो लोग उसे याद कराएंगे ऐसा ही कुछ मामला देखने को मिला है जैकलीन फिननेंडेस के आने वाली फिल्म बच्चन पांडे का आज लुक जो है वो रिवील हुआ है तो जाहिर सी बात है जब फिल्म का पहला लोग आया है तो जैकलीन की चर्चा होनी चाहिए फिल्म की चर्चा होनी चाहिए लेकिन चर्चा फिर से सुकेश चंदरशेकर और जैकलीन के रिष्टे की ही हुई जाहिर सी बात है सुकेश चंदर शेखर ने जैकलीन फिनान्डेस को बड़े बड़े गिफ्ट किये हैं उन्हें गुची से लेकर डाइमंड ब्रेसलेट्स तक गिफ्ट किये हैं और उनकी मदर को एक BMW कार भी दी है ऐसे मैं आज जब जैकलीन मर्सेडीज में नजर आई तो लोगों ने पूछ लिया कि ये मर्सेडीज भी कहीं सुकेश चंदर शेखर नहीं गिफ्ट तो नहीं की है एक user ने कहा कार तुम्हारी है या सुकेश की है तो दूसरे ने कहा कि बहुत दिनों बाद घर से बाहर निकली हो आपको बता दे कि सुकेश चंदर शेखर के मामले में जैकलीन फिनांडेस फसी हुई है उन्हें क्लीन चिट नहीं मिली है देश छोड़कर वो नहीं जा सकती है और उन्होंने सोशल मीडिया पे भी अभी लोग प्रोफाइल मेंटेन की हुई है जब से उनके उसकेश चंदर शेखर के कुछ इंटिमेट पिच्छ लीक हो गए लेकिन अब धीरे धीरे जैकलीन फिर से आक्टिव हो रही है विडियोज और पिच्छ डानने लगी है तो इसी को लेकर अब जैकलीन फिर से ट्रोल हो रही है सुकेश चंदर शेखर वो शक्स है जिसने जेल में बैट कर 200 करोड ठग लिये और कहा जाता है कि उन ठगी के पैसों से उसने जो कुछ वो खरीद सकता था उसने खरीदा फिर चाहे बॉलिवूड की बड़ी आक्ट्रसेस हो या फिर जेल की अथॉरिटीज ही हो जो उसे जे में भी होटेल जैसा आराम दे